बिस्मिल्य रोमान रहीम, असलाम लेकुम स्टुडेंट्स, होप यू आर फाइन, मेरे नाम राय नूर है और मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल पर वेलकम करता हूं, जो स्टुडेंट्स ये वीडियो फर्स टाइम देख रहे हैं, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ल क्योंकि मेरा सब्जेक्ट मैथमेटिक्स है, तो इस पर मैं FLP, जो है वो डिसकस करने जा रहा हूं, और इसको मैंने FLP1 का नाम दिया है, मैथ पोर्शन, आपको पता है कि नस्टेस्ट में 80 क्वेस्टन जो हैं, वो मैच के आते हैं, और 10 क्वेस्टन जो हैं, वो Q-based, sequence and series से related question पूछे जाते हैं, तो उस पर भी मैं वीडियो आप लोगों के लिए बनाऊंगा, तो इस वीडियो में, इस lecture में, question 1 to 15 जो हैं, वो मैं डिसकस करने जा रहा हूं, तो question number 1, start करते हैं, जी, बिसमला करते हैं, if g of x is equal to x plus k, then g inverse of x, question mark, अब देखें, inverse function जो है, यानि कि function का जो inverse है, वो आप exercise 1.2 में पढ़ चुके हैं, second year में, तो उसका एक proper method भी है, कि आप पहले g of x की जगा पे y लिखें, ठीक है, फिर x को subject बनाएं, तो वो proper method पहले मैं आपको करवा देता हूं, जैसे मैं g of x की जगा पे y लिखता हूं, व तो g of x की जगा पे मैंने y लिख दिया, तो x plus k, x को subject बनाया, तो y minus k, फिर हमें पता है, मैंने लिखा के g of x is equal to y, तो x is equal to क्या लिख दूँगा, g inverse y, इस x की जगा पे लिख दिया, g inverse y is equal to y minus k, और फिर end पे हम करते थे, के y की जगा पे x को जो है, वो replace कर दें, तो ये इ देखें तो इस पे कितना time लग रहा है, और inverse जब भी वो find करने को कहेगा, तो बड़ा असान सी जो को है, वो linear equation हो जाए, दी होगी question में, तो आपने क्या करना है, आपने simple इस g of x की जगा पे न, x लिखना है, और इदर से जो भी constant है, x के इलावा, जो भी constant है, उसको आपने समझें के left side पे लेके आने, जैसे यहाँ पर plus k है, तो इस side पे लेके आए, तो minus k हो जाएगा, अगर यहाँ पर plus k by two होता, तो इदर आके वो minus k by two आ जाता, तो x minus k इसका inverse है, जी inverse x, तो यह सबसी असान method है, पाकि यह board में जब short question आता है, तो आप इस तरह से करते हैं, ले के time जो है, वो save हो, g of x की जगा पे आपने x लिख लेना है, यहाँ पर जो भी function हो, h of x, f of x, जो भी function हो, उसकी जगा पे आप x लिखें, और right side पे जो भी constant हैं, constant है, चाहे add हो रहे हैं, तो उदर जाके subscribe कर लें, इदर multiply हो रहे हैं, उदर जाके divide कर लो, ठीक है, इदर divide हो हो रहे हैं, उदर जाके multiply कर दो x के साथ, तो अभी यहाँ पर plus k है, तो उदर जाके यह minus k होगा, तो यह इसका inverse हा जाएगा, x minus k विटा, alpha option बनेगी, ओके, अब देखते हैं, जी question number two, तो question two की statement पढ़िएगा, इसमें वो कह रहे हैं कि कौनिक दिया हुए है, the equation represents parabola, ellipse, circle, कौन सी कौनिक है यह, अब देखें, यह चैप्टर six का question है, last exercise में, जिसमें general equation of कौनिक जो है, वो हम discuss करते हैं, फिर उसका जो डेल का formula है, pair of straight lines के लिए, जिसमें डेल is equal to zero आता है, वो हम discuss करते हैं, फिर h square minus a b का जो result है, वो greater than zero हो, less than zero हो, is equal to zero हो, तो उस पर क्या condition है, और फिर उसमें हम h square minus a b is equal to zero, less than zero में हम उसको parabola, किस तरह से कहते हैं, यह हमने पड़ा हो है, तो हम मैं आपके साथ share करता हूँ, the general equation of कौनिक जो है, वो a x square plus two h x y plus b y square plus two g x plus two f y और plus c is equal to zero होता है, यह general equation of कौनिक है, तो यहां पर बेटर जो delta का फार्मूला है, यानि किसका determinant लें, तो यह बनता है, a, b, c, h, g, f, और h, g, और f, ठीक है, यह delta का फार्मूला है, ओके, अब यहां इस पर condition है, अगर delta is equal to zero होगा, तो यह pair of straight lines बनेगा, तो यह मैं बोल देता हूँ, बाकि यह कहते हैं, पहले मैं आपको यह question करवा देता हूँ, question number three, और फिर हम इस पर आते हैं, ताके हमें हमारे पास जगा बन जाएगी, तो फिर हम अच्छे से यह question कर लेते हैं, चलें, अभी question three करते हैं, in an ap is t3 is equal to four, t5 is equal to eight, t50 is equal to question mark, अब इस तरह का question जो है, जब chapter six की मैंने थियोरी करवाई है, आप देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में जाके, ecat, nest, और प्यास वाला जो folder बनाया हुआ है, प्लेलिस्ट में, उस में chapter six मैंने complete उसकी theory with mcqs जो है, वो डिसकस किया हुए, तो वो भी आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर सबसे पहले वेटा आप d find कर लें, common difference, तो d के लिए हम करेंगे, eight minus four, और फिर यह terms minus कर लें, यानि कि उपर m minus n होता है, और नीचे, इसका जो है, वो terms minus कर लें, five minus two, five minus three, तो four over two, जो है, वो आजाएगा two, ऐसे ही है, अब t50 जो हमने find करना है, तो t50 के लिए हम इस से start करते हैं, तो eight plus fifty minus five कर रें, उनकी terms, fifty minus five की आप 45, into d कर दें, common difference two, तो eight plus ninety, ninety eight विटा इसका answer है, यह इसका shortcut है, बाकी आपने जो book में question किये हुए हैं, उसमें आप t3 से find करेंगे, इसको लिखेंगे a plus two t, इसको लिखेंगे a plus four t, फिर इन दोनों का आपस में solve करके first term of common difference निकालेंगे, ठीक है, तो a plus यह 2d बनेगा, a plus 2d और यह बनेगा a plus 4d, ओके, तो पहले मैंने वो t बोल दिया था, तो ऐसे नहीं है, a plus 2d और यह बनेगा a plus 4d, इन दोनों को solve करके, हम a और d की value निकालेंगे, फिर t50 जो है, which equal to आएगा a plus 49d, तो उस तरह से यह बहुत लंबा question बन जाएगा, तो इसका वेटा एक शोटा सा shortcut है, common difference के लिए आपने terms को minus करना है, 8 minus 4 उपर लिखना है, फिर इसका जो subscribe है, यानि कि 5 minus 3 से divide करो, तो 4 minus 2, 2R है, यह तो common difference हा गया, अब हमने t50 find करना है, दुबारा मैं revise कर रहा हूं यह question, तो यहां से अगर आपने start क करना है, तो 8 plus 50 minus 5 करें, 45 into common difference 2, तो 90 plus 8, 98, अगर आप 4 से start करना चाहते हैं, तो मैं लिखता हूं 4 plus, अब 50 में से minus करें, 3, 50 minus 3, 47 into common difference 2 कर दें, तो 47 into 2 कितना बनेगा, 47 into 2 जो है, 50 minus 3 किया 47, ओके, यह कितना आएगा, 47, 45, 94, 4 plus 94, कितना होता है, 98 होता है, तो यह question आपने याद रखना है, बहुत important question है वेटा, यह याद रखना है आपने, ओके, अब चलते हैं, question 2 पर ही बात करते हैं, क्यूंके वो मैंने pending करवा दिया था, क्या हम बाद में करते हैं, अच्छा, यह वेटा, इसका जो मैंने लिखा था, the general equation of quonic, ax square plus 2hxy plus by square plus 2gx plus 2fy plus c is equal to 0, और डेल का जो फार्मूला है, a, b, c, diagonal में आएगा, और उपर hgf और hgf, अगर number 1 पर मैं लिखता हूँ, कि if del is equal to 0 आजए, यह delta की value है, या इसको del पढ़ते हैं, तो फिर जो यह conic है, यह pair of straight lines बनाएंगे, pair of straight lines बनाएंगे, number 2 पे, if h square minus a, b less than 0 हो, और a is equal to b हो, और delta is not equal to 0 हो, बाकि सारे जो चारों केसिज मैं लिखूँगा, उसमें del जो है, is not equal to 0 होगा, क्योंकि del is equal to 0 के लिए तो वो pair of straight lines बना रहे हैं, और बाकियों के लिए not equal to 0 आएगा, del, और h square minus a, b less than 0 हो, और a is equal to b हो, तो फिर यह circle बनाता है, इसी तरह number 3 पे, if h square minus a, b is less than 0 हो, और a is not equal to b हो, और del is not equal to 0 हो, तो फिर यह विटा ellipse बनाता है, ओके, और number 4 पे देखें, number 4 मैं यहां पे लिख रहा हूँ, के if h square minus a, b is equal to 0 हो, is equal to 0 हो, तो फिर यह, or del b इसमें not equal to 0 होगा, तो फिर यह पैरा बोला बनाता हो, पैरा बोला, समझे रहे बात, और number 5 पे, h square minus a, b is greater than 0 हो, तो और del is not equal to 0 हो, तो यह विटा बनाता है, हाइपर बोला, पांचों कंडिशन जो हैं, वो आपने याद रखनी हैं, हम इसको दुबारा रिवाइज कर लेते हैं, number 1 पे क्या है, के del is equal to 0, तो pair of straight lines, सही है, अब आपने इधर नहीं देखना, अब इसको रिवाइज कर लेते हैं, number 2 पे क्या है, के a square minus a b less than 0, and a is equal to b है, ओके तो circle बनाता हैं, और चारों बाकी फर्दर आगे, जो options हैं, उसके लिए del is not equal to 0 ही है, number 3 पे, if a square minus a b less than 0, and a is not equal to b, and delta is not equal to 0, तो ये क्या बनाएगा, ellipse बनाएगा, और parabola के लिए क्या condition है, के a square minus a b is equal to 0, and del is not equal to 0, parabola, and if a square minus a b is greater than 0, and del is not equal to 0, hyperbola, तो ये पांचों कंडिशन्स जो है, general equation of conic, conic जो है, वो किसको represent कर रही है, तो ये पांचों कंडिशन्स वेरी वेरी इंपोर्टन्ट है, अब आते हैं question की तरफ, question तो हम भूली गई, मैं तो conditions ही आपको याद कर्वाने लग पड़ा, अब देखें, the equation x square plus 2 y square minus y is equal to 0 represents, अब यहाँ पर a is not equal to b है, x square, a x square plus b y square होता है न, तो a is not equal to b है, यानि के यहाँ पर condition जो है, वो circle की तो नहीं है, ellipse की condition बन रही है, अब हमने देखना है के h square minus a b, जो है, वो less than 0 है या नहीं, तो यहाँ पर xy वाली term तो है ही नहीं, यानि के 2h xy वाली term नहीं है, तो h component 0 है, और minus h square minus a b, तो देखें, a की value यहाँ पर 1 है, और b की value जो है, वो 2 है, तो h जो है, वो 0 है, और minus a into b, तो the minus 2 is less than 0 आ रहे है, और a is not equal to b है, मजीद आप इसका डेल्टा भी चेक कर सकते हैं, मैं यहाँ पर raise करके, बलके हम इसको raise कर देते हैं, इसकी जरूवत अब नहीं है, देखेंगा, हमारे पास जो equation है, वो है, x square प्लस 2y square minus y is equal to 0, यहाँ पर a की value 1 है, b की value 2 है, और 2fy, 2f is equal to minus 1, तो f की value minus 1 by 2 है, अब a, b, c में 1, 2, 0, h जो है, वो 0 है, g b 0 है, और f की value minus 1 by 2 है, h 0 है, g 0 है, और f की value minus 1 by 2 है, अगर मैं इसका delta find करता हूँ, ठीक है, तो इसमें हमारे पास, जो delta की value है, वो क्या आ रही है, देखेगा, a, b, c, और h, g, f, f जो है, वो हमारे पास 2fy, ठीक है, यहाँ आप से 1, open करें, तो यह आएगा, 0 और minus 1 by 2, यानि के minus 1 by 2 is not equal to 0, बाकी 0, 0 से expand करेंगे, तो 0 आ जब, तो बिलकुल ठीक है, अब तीनों condition जो हैं, वो verify का रही है, a is not equal to b, h square minus a, b less than 0, और del is not equal to 0, तो यह वेटा ellipse बनाता है, very important question है, यह इसको अपने अच्छे से जो है, वो पढ़ना है, अब आज़ें जी question number 4 पे, तो मैं यह सारा जो है ना, अब्रेस कर देता हूँ, question 4 देखिएगा, sum of infinite series is, sum of infinite series, तो हमारे पास series है, 4.8, 2.4, 1.2 and so on, okay, अब इसमें देखें हैं, तो first term जो है, वो 4.8, ratio जो है, वो 2.4 over 4.8, तो यह आजएगा, 1 by 2 less than 1, infinite geometric series का formula होता है, less infinity is equal to a1 over 1 minus r, इसको बेटा solve करें, तो 4.8 over 1 over 2, तो यह 9.6 आजएगा, 2 उदर जाके, उपर जाके multiply हो जाएगा, तो इसकी correct option बन रही है, चारली, अब चलते हैं जी question 5 पे, question 5 बेटा, देखिएगा, absolute value of 1 plus 2 iota over 1 minus 2 iota का whole square, तो इसमें बेटा आपको properties of absolute value या complex number की सारी properties, जो है, वो पता होनी चाहेंगे, तो यह property आपने याद रखनी है के, complex number की power n, या modulus की power n, यहाँ पर n जो है, वो belong का रहा है, set of integers को, तो जब हमने इसका modulus लेना है, तो 1 plus 2 iota over 1 minus 2 iota का square, जब इसका मैंने modulus लिया, तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, 1 plus 2 iota over 1 minus 2 iota, modulus का square, ऐसे ही है, यह वाली property जो है, वो हमने use की, अब इसका modulus लें, तो यहाँ जाएगा, 1 plus 4, over 1 plus 4, real part का square plus imagery part का square, whole square, तो यह दोनों same है, cancel हो जाएगे, तो 1 का square 1 आ जाएगा, तो इसकी correct option क्या बनेगी, alpha बनेगी, समझ आ रही है आप लोगों को, साथ साथ हैं आप, लो जी, साथ साथ रहना है, और question देखें जी 6, question number हमारे पास 6 है, integration का यह question है, और यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ, 1 plus x square की power minus 2 over 3 into 2x और dx, अब देखें, इसकी जो base है, 1 plus x square, इसका derivative आगे जो है, वो 2x पड़ा हूँ है, तो जब उपर इसकी base का आगे derivative पड़ा होता है, तो हम power में plus 1 कर लेते हैं, तो यह आ जाएगा, 1 plus x square की power minus 2 over 3 plus 1 over minus 2 over 3 plus 1 plus c, तो इसको solve कर लें, 1 plus x square की power 1 over 3 over 1 over 3 plus c 3 उपर चला जाएगा, और 1 plus x square का यह है, cube root plus c, तो देखें, क्या कौन सी option बन रही है, हमारे पास इसकी जो right option है, वो alpha बन रही है, बाकि plus c ना भी लिखें, anti-test का question है, कोई issue नहीं है, यह कोई बड़ी mistake नहीं है, तो अब चलते हैं question 7 पे, which of the following does not hold commutative property, तो आपको पता है कि जो addition है, उसमें तो commutative property hold करती है, natural number में, 2 plus 3 is equal to 3 plus 2, complex number में addition property जो है, वो hold करती है, सही है, और इसके बाद जैसे additive property z1 plus z2 is equal to z2 plus z1, यह complex number में है, multi addition के लिहाज से जो है matrix में property hold करती है, commutative बिल्कुल ठीक है, लेकिन multiplication के लिहाज से hold नहीं करती, आपको पता है कि in general, a, b is not equal to b, a होता है, a, b is not equal to b, a होता है, in general, तो कुछ special cases हैं, जिसमें a, b is equal to b, a होता है, सही है, और वो special cases क्या हैं, कि या तो वो एक दूसरे के multiplicative inverse हो, या उन में से कोई एक matrix, जो है वो identity matrix हो, या उन a, b में से कोई एक matrix, जो है वो null matrix हो, तो फिर ये तीनों conditions के लिए, a, b is equal to b, a होता है, बाकि in general, जो है, वो a, b is not equal to b, a होता है, तो हमें पता चल गया, कि multiplicative, multiplication के लिहाज से, commutative property hold, नहीं करती बेटा, अब आज है question number 8 पे, तो इसमें determinant की property, अगर मैं लगाता हूँ, तो देखें, 2-1, 1, 5-4, 1, 8-7, 1, तो column second जो है, इसके one element, सारे elements जो है, वो one-one बन रहे हैं, इसके बाद अगर मैं, 3-2, 6-5, 9-8 करता हूँ, तो जो third column है, इसके भी सारे element, one-one बन रहे हैं, तो यह आपने property पड़ी हुई है, कि अगर determinant में, कोई से भी 2 rows, या 2 columns same हों, identical हों, तो इसका determinant क्या होता है, zero होता है, तो इसको solve करने की भी जरूरत नहीं है, तो इसका alpha option, विटर right option है, अब आज है question 9, four fourth roots of one are, यानि कि four fourth roots of unity, जो है, हमने chapter 4, first year में पड़ा हुए है, तो वो plus minus one, plus minus iota होता है, तो plus minus one को one minus one अलेदा, और plus minus iota को one iota minus iota भी लिख सकते हैं, cube roots of unity भी आपने पड़े हुए हैं, one और iota और minus iota, sorry, cube roots of unity जो हैं, वो one omega और omega square हैं, बिल्कुल ठीक, यानि कि cube roots of unity, one omega और omega square, और omega आपको पता है कि, minus one plus square root three iota over two होता है, और omega square minus one minus square root three iota over two होता है, और four fourth roots of मैंने आपको बता दिया है, plus minus one and plus minus iota, अब जी, चलते हैं question ten पे, तो इसको पढ़िएगा, थोड़ा दो चार मिनिट, जो है वो हम rest भी कर लेते हैं, question ten है, the difference of arithmetic mean and geometric mean between two numbers is one, then numbers are, तो मैं वो numbers लेट कर लेता हूँ, कि a और b हैं, जैसे उन्होंने बोला है, arithmetic mean और geometric mean में जो difference है, वो one है, अब इस तरह से a, b find करना तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, ऐसे ही है, तो हम जो है, इस पर options पूट करते हैं, जैसे मैं four or two पूट करता हूँ, तो यह आजाएगा four plus two over two minus four multiply by two, तो यह आजाएगा three minus eight का square root is not equal to one, ऐसे ही है, अब यह square root से हमें यह पता चल रहा है, कि यहाँ पर वो value put करें, जिसका complete square root आ जाएगा, यानि कि इसके अंदर एक square number बान जाए, जैसे four two zero eight का square root तो जो है वो decimal में आएगा, six two zero twelve यहाँ पर put करें, 12 का square root भी whole number नहीं आएगा, eight two zero sixteen करें जरा, eight two zero sixteen का square root four आ जाएगा, तो इस तरह से भी option से आप जरूरी नहीं है कि हर option put करें, अब जल्दी से वो option देख लें कि जिसका square root जो है वो एक whole number आ रहा है, जैसे eight plus two over two minus eight multiply by two किया, तो यह आ जाएगा five minus four तो one, देखें, one के ब्राबर आ रहा है, तो इसकी correct option क्या बनेगी, चार्ली बनेगी बिटा, समझ रहे हैं बात, clear है चीज़ें, अब आज़ें जी question 11 पर, if a and b matrix हैं, two by two order के matrix हैं, और यहाँ पर जो b matrix है, वो identity matrix है, then which one is true, अब देखें, identity matrix को, जिस merge matrix से multiply करें, वो matrix पे, उस matrix में कोई फरक नहीं पड़ता, जैसे मैं यहाँ पर a को b से multiply करूँ, तो a ही आएगा, क्योंके b जो है वो identity matrix है, तो a b is equal to a आएगा, उन्होंने a b is equal to b लिखा हुआ है, तो यह wrong option है, b option में देखें, वीटा में तो a square b is equal to b, यानि कि identity matrix को, अगर मैं a square से multiply करूँ, तो यह b के equal नहीं आएगा, यह a square के equal आएगा, ऐसे ही है, a की power 2, इसी तरह अगर identity matrix को, b square है, b की power 3 है, b की power 4 है, यह हमेशा, यानि कि b की power n हो चाए, यह n यहाँ पर positive है, यह यहाँ पर positive है, तो यह identity matrix हो, तो उसकी power जितनी पी हो, वो हमेशा identity matrix ही रहेगा, ओके, तो, अब a b square is equal to a, आएगा a, तो बिलकुल ठीक, चारली option जो है, वो इसकी correct option है बेटा, और बाकी मैंने delta option आपको पहले समझा दिया है, कि a b is equal to a आता है, और उन्होंने लिखा हुआ है, कि a b is not equal to a, अब आ जाते हैं, जी question 12 पे, तो i dot j cross a, तो यह scalar triple product है, तो j cross k जो है, वो i होता है, और i dot i जो है, वो one होगा, बाकी अगर मैं इसको टर्मिनेंट से लिखा हूँ, तो one zero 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 one zero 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 one, तो इसका टर्मिनेंट लें, तो diagonal को simple multiply करें, क्योंकि यह triangular matrix है, तो one answer आ जाएगा, बाकी आप इस तरह से भी लिख सकते हैं, कि i dot j cross k जो है, वो i होता है, तो i dot i one होगा, यह साइकली का आपने पड़ा हुआ है, यानि कि इस तरह से vectors में, i और j और k, j cross k i होता है, k cross i, j होता है, i cross j k होता है, तो इस तरह हम एंटी clockwise चलते हैं, अगर clockwise चलें, जैसे k cross j, तो यह minus i के equal होगा, j cross i, जो है, minus k के equal आएगा, और i cross k जो है, वो minus j के equal आएगा, clockwise में वो negative आजाते हैं, और anti clockwise में positive, और बाकी डॉट पर प्रोड़क्ट में, i.i, j.j, k.k सब की value जो है, वो one होती है, और डॉट प्रोड़क्ट में अगर different होँ, जैसे i.j है तो यह 0 बनेगा, j.k, 0, k.i 0 बनेगा, मैं एक mcq से आपको सारी detail बताता हूँ, ताके इस तरह का कोई और mcq भी आता है, तो आप कर सकें, ठीक है, अब जलते हैं, question 13 पर, तो which one is not true, जैसे a intersection empty set ले रहा हूँ, तो empty set आ रहा है, बिल्कुल ठीक है, intersection में जो हैना common elements आते हैं, तो a intersection empty set, empty set ही रहेगा, a union empty set में बड़ा set आता है, union के लिए हाज से तो a set बिल्कुल ठीक है, जो चार्ली option है, उस पर जरा focus करें, तो a complement intersection 5 complement is equal to a complement, कैसे जो है वो आया है, यह true है या wrong है, कैसे कर देखना इसको, अब आपने एक property पड़ी हुई है, कि a union b का whole complement, d morgan's law, a complement intersection b complement, अब इसको जरा गोर करें, तो मैं लिख सकता हूँ, a union 5 का whole complement, ऐसे ही है ना, यानि कि इसमें मैं b की जगा पर 5 लिख दू, अब a union 5 तो a होता है, अभी हमने a union 5 जो है पड़ा है, b option में, तो यह a complement के equal, यह बिलकुल right option है, चारली जो है, बिलकुल right option है, अब आते हैं जी delta option पे, a minus empty set, empty set, no, a minus नहीं, sorry, a difference empty set जो है, वो a होगा, तो उसने empty set लिखा हुआ है, तो यह not true option, अब आते हैं जी question 14 पे, तो cos 20 sin 70 minus cos 110 sin 20, तो इस तरह का जो formula है बिटा, वो आप sin into alpha plus beta, sin into alpha minus beta, chapter 10 में आपने पड़े हुए हैं, cos into alpha plus beta, cos into alpha minus beta, उसमें इसको change करें, जैसे मैंने लिखा, cos 20 और sin 70, और minus cos 110 जो है, मैं इसको 180 minus 70 लिख लेता हूँ, और sin 20, क्योंकि इदर 20 एंगल पहले से पढ़ा हुए, इदर भी 20 पढ़ा हुए, तो हम 110 को जो है, वो change करते हैं, तो मैंने लिखा cos 20, sin 70, अब 180 है, तो allied angle के मताबिक, 180 या 360 हो, या आप ऐसे भी समझ सकते हैं, कि 90 का even multiple हो, तो trigonometry function को हम change नहीं करते, तो यह cos 70 आ जाएगा, अब 180 minus 70, जो है, यह second quadrant है, तो second quadrant में cos जो है, वो negative होता है, और sin 20 आ जाएगा, तो minus minus plus बन जाएगा, तो यह बनेगा, मैं इसको arrange करके लिख लेता हूँ, sin 70 cos 20 plus cos 70 और sin 20, तो इसको अब जरब गोर करें, इस पर expression पे, तो sin alpha cos beta plus cos alpha sin beta, तो पेटा, यह formula नहीं बन रहा, sin into alpha plus beta वाला, sin alpha cos beta, और plus cos alpha और sin beta, तो इसको बेटा मैं लिख सकता हूँ, sin into 70 plus 20, तो sin 90, sin 90 जो है वो one होता है, तो इसकी correct option बनेगी, बीटा बनेगी, ऐसे ही है, समझ आ रही है आप लोगों को, नमबर आने चाहिए पेपर में, टेस्ट में आप लोगों के, ठीक है, अब चलते हैं जी question 15 पे, period of f of x equal to 10 x plus sin pi by 2, इसको solve करते हैं, तो sin pi by 2 जो है basically 1 होता है, तो f of x is equal to 10 x plus 1, sin pi by 2 sin 90 जो है वो one है, तो अब हमने 10 x plus 1 का period बताना है, तो basically यहाँ पर trigonometry function जो है, वो 10 है, तो 10 और code का period आपको पता है कि pi होता है, तो इसमें plus 1 से कोई फरक नहीं पड़ेगा, plus 1 से कोई फरक नहीं पड़ेगा, तो 10 का जो period है वो pi है, alpha option इसकी correct option है, तो question जो है वो complete होते हैं बेटा, इनको पढ़ें अच्छे से, और आपको एक भी question अच्छा लगे, आपको समझ आए, तो comment लाजमी करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, nurse preparation पर बहुत important, बहुत अच्छे अच्छे लेक्टर्स आप लोगों के लिए आने वाले हैं, इसको देखते रहिएगा, अपना ख्याल रखें, और नेक्स वीडियो तक के लिए रायरूर को इजाज़त दें, अल्लाफीज,